UPSC के तरफ से इंजिनियर के लिए vacancies आई है, कौन-कौन eligible है, qualification क्या है, fees क्या है, और क्या कतने exam pattern क्या है, कैसे selection process है, सारी चीजें डिसकस करने वाले, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि हर छोटी से छोटी जाओ, मेरे YouTube चैनल पे मिलता है वो technical exam पे, नमस्का पहला मेरा request है कि technical exam चैनल को subscribe कर लीजे, छोटी सी छोटी अब्रेट पाने के लिए, चलिए बताते हैं, तो UPSC Union Public Service Commission vacancies निकाली है, और ये vacancies इतना important क्यों हो जाती है, क्योंकि अर्बहुत दिन बाद ऐसी कुछ है, तो vacancies है, क्या कहते हैं, आपके sub-divisional engineer की vacancies है, sub-divisional engineer के लिए ये आपके 4-5 जगह जो UT होती है, और चंदीगड और उसके बाद आपके 36 चंदीगड के लिए है, और ये vacancy number of vacancy 6 है, civil engineer के लिए, तो civil engineer के लिए 6 बगरे general की 4 vacancies है, उसके बाद EWS की 1 है, PW1 की है, और qualification क्याची, ये maximum 35 आपके BTEC होना जरूर है, देखिए क्या हो, आपको directly form fill करना है, form fill करने के बाद आपको वहाँ पर form फिलने बाद उसके बाद उनका result आएगा, directly result आने के बाद आप qualified होते हो, आपको exam नहीं दियना है, सीधे जाके आपको आपके जो marks बीटेंगे, उसके थूरू आपका होगा, उसके बाद qualified होते होते है, वहाँ से आप फिस भी नहीं है, form को आप fill कर सकते हो, easily fill कर सकते हो, और कुछ ऐसा नहीं है, तो आप maximum जितनी भी qualification है, सारा आप डालिएगा, उससे आपको फायता मिलेगा, experience होगा, तो experience जरूर फिल करिएगा, तो यह बहुत important update था, गाईज, और interview होगा, EWS और जनरल का 50 marks का, OBC का 40 marks, और हो सकता है, बाकी वीडियो कैसी लगी, जरूर बताएगे, अगर informative लगती तो वीडियो को share and like कीजिएगा, मिलते हैं, next video, make click, bye bye, bye and check in.